हेलो फ्रेंड somate crafting में आपका स्वागत है आज देखे में ये थाल पोस बना कर लाई हूँ और ये थाल पोस देखने में बहुती सुन्दर लग रहा है आप इसको मैट भी बना सकते हैं टेबल कवर भी बना सकते हैं थाल पोस तो मैंने ये बनाया है या इसको कुछ भी आप इसको बना सकते हैं अब देखें मैं आपको इसकी चोड़ाई बता देती हूँ कि इसकी चोड़ाई मैंने कितनी रखी है देखें इसकी चोड़ाई नेई 24 इंच 24 इंच मैने इसकी चोडाई रख है यहां इसका मेजर्मेंत है तक आप मेरे को कमेंट में लेखेऊ कि यह थाल्फोस आपको कैसे लगा तो कि हे थाल्फोस का क्रोशिय होक लिया है 6 नंबर का देड़ थाल पोस को आप मैं बुनती हूँ सबसे पहले मैं फ्ल्वाओर बनाती हूं फ्ल्वाओर को बुनना है तो देखिए इस तरह से में नोट बाद हूंगी यह मैंने नोट बादना वांद इसमें मैं 10 chain डालनी है, 10 chain डालना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और एक ये 10, देखे, 10 chain मैंने ये डाल दी है, अब देखे, यहां पर मैं slip stitch लेते हुए join कर दूँगी, देखे, इस तरह से मैंने ये join कर दी है, रिंग बन गई है, इस तरह से, देखे, अब देखे, मैं इसमें 3 की chain डालूँगी, 3 की chain डालना है, 1, 2, 3, ये मैंने 3 की chain डाल दी है, अब इसमें मैं double crochet डालूँगी, 1 double crochet, यह हो गए है total 2 double crochet, 3 की chain को भी मैंने double crochet में count किया है, ये हो गए है 3 double crochet, और एक ये 4 double crochet, देखे, ये मैंने 4 double crochet डाल दी है, अब 1, 2, 3, 3 की chain, अब देखे, इसको back से बुनना है, 1 double crochet, ये हो गए है 2 double crochet, 3 double crochet, और एक ये 4 double crochet, इस तरह से मैंने ये 4 double crochet डाल दी है, फिर 1, 2, 3, 4, 4 chain, अब देखे, फिर मैं ring में double crochet डालूँगी, chain को लेते हुए double crochet डालना है, देखे, 1 double crochet, 2 double crochet, 3 double crochet, और एक ये 4 double crochet, देखे, इस तरह से, मैंने ये 4 double crochet डाल दी है, अब 1, 2, 3, 3 की chain, अब बैक से बुनना है, ये हो गए 2 double crochet, 3 double crochet, और एक ये 4, 4 double crochet, देखे, 1, 2, 3, 4, 4 की chain, देखे, इसी तरह से ये flower leaf को बुनना है, है, flower leaf को बुनना है, इसी तरह से, 2, 3 और एक ये 4, बन, 2, 3, 3 की chain, अब देखे, बैक से बुनना है, इदा से, है, 2 double crochet, 3 double crochet, और एक ये 4 double crochet, देखे, ये मैं इसमें ये तीसरी पत्ती डाल रही हूँ, है, 1, 2, 3, 4, 4 की chain, देखे, इसी तरह से फिर रिंग में बुनना है, ग्यारा पत्ती डालनी है, इसमें, 11 flower leaf डालनी है, 2, 3, और एक ये 4, देखे, 4 double crochet, बन, 2, 3, 3 की chain, और फिर से डालना है, 4 double crochet, 2, 3, और एक ये 4, ये मैंने पत्ती पूरी कर दी है, अब 1, 2, 3, 4, 4 की chain, अब फिर इसी तरह से मैं रिंग में 4 double crochet डालूंगी, लीफ बनाने के लिए, इसी तरह से flower को पूरा करना है, इसी तरह से flower leaf बनानी है, इसी तरह से मैं complete करूंगी, flower को, 4 chain, 4 double crochet, बन, 2, 3 और एक ये 4, 4 double crochet डाल दिये हैं, बन, 2, 3, 3 की chain, और अब 4 double crochet डालना है, 1, 2, 3, और एक ये 4, 1, 2, 3, 4, 4 की chain, देखिए अब मैं flower को join कर देती हूं, 4 chain, और यहाँ पर slip stitch लेते हूँ जॉइन करना है, देखिए इस तरह से मैंने इसमें ये 11 flower leaf डाल दिये हैं, 11, अब देखिए, रिंग को में tight कर दूँगे, इस तरह से मैंने रिंग को ये tight कर दिया है, देखिए, इस तरह से ये flower बन कर आ गया है, अब देखिए, इसमें मैं green curl लगाती हूँ, green curl लगाना है, देखिए, इस तरह से मैंने ये बना दिया है flower, देखिए, इस तरह से ये flower मैंने बना दिया है, इसको मैं circle में बुनूँगी, circle में बुनना है, देखे इस तरह से मैं इसको सरकल में बुनूंगी ग्रीन किलर लगाऊंगी देखे इसमें मैंने ये 11 लीव डाले हैं 11 लीव डाले हैं और इसमें मैंने 8 लीव डाले हैं 8 पत्या इसमें डाली हैं और इसमें 11 पत्या डाली है इसमें मैंने 10 चेन डाली थी और इसमें मैंने ये 6 चेन डाली है 6 चेन डाली है रिंग में अब देखिए इसको मैं सरकल में बुनती हूँ ग्रीन करल लगाती हूँ अब इसमें तेखे 5 5 डबल क्रोशिया डाले है इसमें मैंने 5 डबल क्रोशिया डाले है फाइब डबल क्रोशिया, फाइब डबल क्रोशिया इस तरह से मैं बनूंगी फाइब डबल क्रोशिया डालते हुए बन, टू, थ्री, थ्री की चेन और डबल क्रोशिया यह होगे टू डबल क्रोशिया, तरी डबल क्रोशिया, फोर डबल क्रोशिया और यह ही फाइब डबल क्रोशिया यह मैंने फाइब डबल क्रोशिया डाल दिये है अब देखिए नेक्स्ट चेन में भी फाइब डबल क्रोशिया डालना है 5-5 double crochet डालते हुए रो को complete करना है और यह यह 5 double crochet यह मैंने 5-5 double crochet डाल दिये है अब देखे मैं इसको यहाँ पर slip stitch लेते हुए जोईन कर दोंगे और दागे को मैं यह पर अब कट कर देती हूं जाया थागे को मैंने कट कर दिया है देखे इस तरह से मैंने यह राउंड में कि फ्लावर को बुन दिया है यह जाए इसको मैं स्कौयर में बुनुगी यह तो थाल पॉस के बीच में आएगा सेंटर में आएगा यह फ्लॉवर और यह फ्लॉवर में बॉर्डर में लगाऊंगी आगे थाल पोस के बॉर्डर में लगाऊंगी अब देखे मैं इसको स्क्वाइर में बुनूंगी इस वाले फ्लॉवर को स्क्वाइर में बुनना है बन टू थ्री थ्री की चेन और डबल क्रोश्या यह हो गए टू डबल क्रोश्या थ्री डबल क्रोश्या बन टू टू की चेन और थ्री डबल क्रोश्या बन टू और एक ये थिरे देखिए ये मैंने 6 डबल क्रोशिया डाल दिये है अब बंचे लेना है और देखिए यहाँ पर डालूँगी नेक्स्ट चेन में 3 डबल क्रोशिया बन टू और एक ये थिरे फिर बंचे लेना है फिर यहाँ पर डालूँगी में 6 डबल क्रोशिया टू त्री टू की चेन और 3 डबल क्रोशिया टोटल हो जाएंगे ये 6 डबल क्रोशिया ठीकिए मैंने 6 डबल क्रोशिया डाल दिये टू और एक ये थिरे फिर बंचे लेना है और 3 डबल क्रोशिया डालना है टू और एक ये थिरे फिर बंचे लेना है डालना है 6 डबल क्रोशिया ये थिरे ये बंचे लेना है अब यहां पर डालूंगी मैं थिरी डबल क्रोशिया, बन, टू, और एक ये थिरी, बन चेन, अब देखिए यहां पर मैं सिलिप स्टिच लेते हुए जॉइन कर दूँगी, एक सरकल में बनाया है और एक मैंने ये इसक्वैर में बनाया है, और भी मैंने ये बनाए है स्क्वैर में, किस तरह से मैंने ये बनाए है, फलॉवर, अब देखिए थाल पोस्कों मैं बुनती हूँ इसमें मैं ये बाइट कलर लगाती हूँ बाइट कलर लगाना है तो बाइट कलर से मैं बुनती हूँ इस तरह से बुनना है बन टू थरी थरी की चेन और डवल क्रोश्या ये हो गए है टू डवल क्रोश्या थरी डवल क्रोश्या फू डवल क्रोश्या अब देखिए यहां पर मैं एक और डवल क्रोश्या डालूंगी ये हो गए है फाइब डवल क्रोश्या फिर बन बन चेन और फिर से मैं फाइब डवल क्रोश्या डालूंगी बंचेन फाइब डवल क्रोशिया, बंचेन फाइब डवल क्रोशिया, टू, त्री, फोर, फिर यहाँ पर इंक्रीज करना है, यह होगे हैं फाइब डवल क्रोशिया, बंचेन फाइब डवल क्रोशिया डालना है, बंचेन फाइब डवल क्रोशिया डालना है, बंचेन फाइब टू, त्री, फोर और यहाँ फाइब, तेखें, इस तरह से, प्रवल क्रोशिया डालते हुए, रोको कंप्लीट करना है, बीच में बंचेन फाइब इस तरह से में रोको कंप्लीट करोंगे, फाइब डवल क्रोशिया बंचेन अब देखें, यहाँ पर मैं सिली पिस्टिच लेते हुए, ज्वाइन कर दोंगे, देखें, इस तरह से यह रो मैंने कंप्लीट कर दी है, फाइब डवल क्रोशिया डाले हैं और बंचेन, फाइब डवल क्रोशिया बंचेन डाले हैं मैंने, अब वन, टू, थिरी, थिरी की चेन और डवल क्रोशिया, टू, थिरी, फोर, फाइब और एक यह 6, यहाँ पर भी मैंने यह इनक्रीज कर दिया है, डवल क्रोशिया को बढ़ा दिया है, फेर बंचेन, फृर ईसी तरह से बुन ना है, 6, 6 डवल क्रोशिया डालते हुए, तेकि इस तरह से मैंने यह 6, 6 डवल क्रोशिया डालते हुए, रो को कम्पलीट कर दिया है, अब बंचेन चेन सिलिप स्टिच लेते हुए, यहाँ पर मैं जौईन कर दूंगे, तेकि इस त थाल पोस बन रहा है, आगे को इसी तरह से में बढ़ाऊंगी, अब आगे की रो बनानी है, थ्री थ्री चेन और डबल क्रोशिया, अब डालूँगी मैं सैवन डबल क्रोशिया, थ्री, फॉर, फाइब, सिक्स, और एक यह सैवन, थीए मैंने सैवन डबल क्रोशिया, डाल दिये है, यहाँ पर इंक्रीज कर दिया है, यहाँ पर किया, यहाँ पर यहाँ पर, इसी तरह से इंक्रीज करते हुए बुनना है, बंचेल लेना है, और सैवन डबल क्रोशिया, डाल ना है, इस तरह सेवन डबल क्रोशिया वन चेन अब देखिए यहां पर में सिलिप स्टिच लेते हुए जोईन कर दोंगे यह रोबी मैंने कम्पलीट कर दिया है देखिए इस तरह से यह सेवन डबल क्रोशिया बने डाले हैं अब देखिए मैं इसकी आगे की रोब बनाती हूं बन टू थ्री थ्री की चेन डबल क्रोशिया यह होगे टू थ्री थ्री फोर फाइब यह शिक्स तव्रेखिए एट एट डबल क्रोश्य मैंने डाल दिये हैं बन डबल क्रोश्य यहां से मैंने इंक्रीज कर दिया है बढ़ा दिया है बन चेन और फिर ऐसी तरह से 8 const ग्रोशिय करदाना है का इस तरह से मैंने 8 सवी नाल दिये है एप यशल्स डाला है पूरी रोह में यह रो मैंने कम्प्लीट कर दी है अब बंचे लेते हुए मैं इसको जोईन कर दूंगी सिलिप स्टिच लेते हुए जोईन करना है इस तरह से मैंने यह जोईन कर दिया है जोईन कर दिया है अब देखे मैं इसकी आगे की रो बनाती हूं इस तरह से आ गई है यह रो बन कर बन टू थ्री थ्री की चेन और डवल क्रोशिया टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट और एक यह नाइन नाइन डवल क्रोशिया मैंने इसमें डाल दिये हैं यहांपर इंक्रीज कर दिया है वन डवल क्रोशिया को वन चैन और फिर से zing नाइन डवल क्रोशिया डालना 타ू कि कि इस तरह से मैंने ये नैन डवल क्रोशिया डाल दिये हैं वन चेन अब देखिए मैं इसको शिला पिस्टिच लेत assists दे वे ज्वाइन कर दूंगे है कि यह रोवी मैंने complete कर दी है ते इस तरह से आ गई है यह रोबन कर कि ते कि मैं आगे की रोबनाती हूं next रो बन टू थिरी थिरी की चेन और डबल क्रोशिया यह हो गए टू डबल क्रोशिया नाइन और एक यह टैन कि टैन कि टैन डबल क्रोशिय मैंने यह डाल दिये हैं वन चेन और टैन डबल क्रोशिया इसी तरह से रोकू मैं complete करूंगी बन चेन टैन डबल क्रोशिया डालती हूए देखे इस तरह से मैंने यह टैन डबल क्रोशिया डालती हूए रोको complete कर दिया है अब बन चेन लेते हूए मैं इसको यहां पर जॉइन कर देती हूँ इस तरह से यह रोवन कर आ गई है अब देखे मैं इसकी आगे की रोव बनाती हूँ बन टू थी थी की चेन और डबल क्रोशिया तो इसमें डाल ले हैं अब 11 डबल क्रोशिया ग्यारा डबल क्रोशिया डाल ले हैं देखे मैंने यह 11 डबल क्रोशिया डाल दी है 11 बंचे लेना है और फिर से 11 डबल क्रोशिया डालना है इसी तरह से रोव को कम्प्लीट करना है 11 डबल क्रोशिया डालते हूए देखे इस तरह से यह रो मैंने कम्प्लीट कर दी है 11 डबल ग्रोशिय ढाले है 11 अब बंचे लेती हुए इसको मैं यहाँ पर ज्वाइन कर दूंगे इस तरह से यह थाल पोस आ रहा है बनता हुआ अब देखे मैं इसकी आगे की रो बनाती हूँ बन टू थ्री थ्री की चेन और डबल क्रोशिय अब ट्वैल डबल क्रोशिय इसमें डालने है 11 और एक यह 12 12 डबल क्रोशिय मैंने यह डाल दिये हैं बन चेन और फिर से डालना है 12 डबल क्रोशिय इसी तरह से मैं रो को कम्प्लीट करूंगी 12 12 डबल क्रोशिय डालते हुए रो को कम्प्लीट करना है कि इस तरह से मैंने ये 12 डवल क्रोशिया डाल दिये हैं बंचे लेना है अब बंचे लेते वेए यहाँ पर मैं ज्वाइन करूंगी सिली पिस्टिच लेते वे ज्वाइन करूंगी इस तरह से कि यह रोबी मैंने अब कम्पलीट कर दी है दीए इस तरह से रोबन कर आ गई है तो टोल टोल डबल क्रोशे मैंने इसमें डाले हैं वन चैन अब देखे मैं इसकी आगे की रोबन आती हूं बन टू थी थी की चैन डबल क्रोशिया यह वे टू 12 और एक यह 13 तेरह डबल क्रोशिया मैंने अब यह डाल दिये हैं बन चैन और फिर से 13 डबल क्रोशिया डालने हैं 13 तेरह डबल क्रोशिया डालते हुए रोग को कम्पलीट करना है डबल क्रोशिया को यहां पर इंक्रीज करना है यहां पर इंक्रीज करते हुए बुनना है इस तरह से यह रोबी मैंने कम्पलीट कर दी है 13 डबल क्रोशिया डाल दिये है 13 डबल क्रोशिया बन चैन लेते हुए यहां पर जोईन कर दूंगी सिलिप स्टिच लेते हुए जोईन करना है यह मैंने जोईन कर दिया है इस तरह से यह रोबन कर आ गई है दे 13 डबल क्रोशिया इसमें बनिये डालती है अब देखे मैं इसकी आगे की रोबनाती हूं वन टू थरी थरी की चैन डबल क्रोशिया थर्टीन और एक यह फोर्टीन चोदा डबल क्रोशिया मैंने इसमें यह डाल दिये है बंचे लेना है और इसी तरह से चोदा चोदा डबल क्रोशिया डालती हूए रो को कम्प्लीट करना है बंचे और फोर्टीन डबल क्रोशिया तो यह इस तरह से मैंने यह फोर्टीन डबल क्रोशिया डाल दिये हैं अब बंचे लेते हूए मैं यहाँ पर ज्वाइन कर दूँगी इस तरह से silly stitch लेते हुए join कर दिया है और यह row मैंने complete कर दी है इस तरह से बन कर आ गई है यह row 14, 14 double crochet डाले हैं अब देखे मैं इसकी आगे की row बनाती हूँ 2, 3, 3 की chain double crochet यह होगे 2 double crochet 14 और एक यह 15 15 double crochet मैंने यह डाल दिये है 1 chain और फिर से मैं 15 double crochet डालूँगी 15 double crochet डालना है और row को complete करना है 1 chain अब देखे यहाँ पर मैं silly stitch लेते हुए join कर दूँगे इस तरह से मैंने यह join कर दिया है और यह row complete कर दी है देखे इस तरह से मैंने यह 15 15 double crochet डालती हुए row को complete किया है अब देखे मैं इसमें यह one chain नहीं डालूँगी प्लेइन ही बुननी है double crochet बुनने है double crochet बुनने है तो देखे मैं बुनती हूँ बन टू थरी थरी की chain और डवल क्रोश्या तो रो डवल क्रोश्या ही बुनने है देखे यह हो गए है seven double क्रोश्या तो अब देखे मैं next chain में यहां पर double क्रोश्या को इंक्रीज कर रही हूँ देखे इस तरह से मैंने इंक्रीज कर दिया है अब देखे यहां पर भी मैं double क्रोश्या को इंक्रीज करूंगी इस तरह से इंक्रीज करते हूए रो को complete करूंगी यहां पर किया मैंने इंक्रीज और यहां किया देखे इस तरह से मैंने यह रो भी complete कर दी है अब यहां पर मैं join कर दूंगी slip stitch लेते हूए join कर दिया है और देखे यह रो इस तरह से बनकर आ गई है double crochet डाले हैं मैंने इसमें increase करे हैं जगे जगे double crochet को अब देखे मैं इसकी एक और रो बनाती है यहाँ पर डालू ही मैं करें कि इस तरह से इंग्रीज करना है जग जग डबल क्रोश्याख को यहां क्या यहां क्या है इस तरह से इंग्रीज करना है डबल कि रोशिया को और रो को कम्पलीट करना है कि इस तरह से यह रो भी मैंने अब कम्पलीट कर दी है अब यहां पर मैं सिली पिस्टिच लेते हुए जोईन कर दूंगे इस तरह से मैंने इनक्रीज करते हुए यह इतना बड़ा बना लिया है अब देखे मैं इसमें फ्लावर जोड़ती हूँ फ्लावर जोडने है तो देखे पहले मैं इन फ्लावर को आपस में जोईन कर लेती हूँ आपस में जोड देती हूँ उसके बाद मैं इसमें लगाऊंगी इस तरह से मैं जोईन करूंगी देखे उल्टी तरफ से जोडना है देखे इस तरह से जोनना है बन टू थ्री फोर फोर की चेन और यहां पर डालना है सिंगल क्रोशिया इस तरह से देखे बन टू थ्री फोर फोर की चेन और सिंगल क्रोशिया बन टू थ्री फोर फोर की चेन और यहां पर डालना है सिंगल क्रोशिया देखे इस तरह से मैंने ये फ्लावर जोड़ दिये हैं इसी तरह से सारे फ्लावर को जोड़ना है अब थाल पोस में इन फ्लावर को जोड़ती हूँ फ्लावर को जोड़ना है तो देखे मैं इस तरह से जोड़ना करूंगी देखे बन तू थिरी थिरी की चैन देखे यहां पर मैं कोने पर जोड़न करूंगी यहां पर मैंने जोड़न कर दिया है और बन चैन अब देखे मैं यहां डबल क्रोश्या बनूंगी यहोगे टू थिरी और एक यह फोर यह मैंने फोर डबल क्रोश्या डाल दिये हैं अब देखे फिर मैं यहां पर इसको सिंगल क्रोश्या लेते हुए बनूंगी दोनों को इस तरह से और वन चैन फिर से मैं फोर डबल क्रोश्या डालूंगी टू तरी और एक ये फोर देखे इस तरह से इसको अटेच करना है लगाना है फिर से मैं देखे फ्लॉवर में सिंगल क्रोशिय डालू इस तरह से फिर वन चेन और फोर डवल क्रोशिय बन टू थ्री और एक ये फोर देखे इस तरह से ये जुड़ रहा है देखे और अब मैं जोइन करती हूँ यहाँ पर देखे इस सेंटर में जोइन करना है इस तरह से बन चेन और डवल क्रोशिय आफोर डवल क्रोशिय बन टू तरी और एक ये फोर इस तरह से ये आ रहा है जुड़ कर फोर डवल क्रोशिय आफ फिर यहाँ पर में सिंगल क्रोशिय लोगे इस तरह से फिर वन चेन और फोर डवल क्रोशिय आफो टू तरी और एक ये फोर इस तरह से पूरी रो complete करनी हैं जोड़ते हुएं देखे इस इस तरह से आएंगे ये flower जोड़ना इस तरह से मैं स्वाइन करूंगे, अभी यहाँ पर सिंगल क्रोशे लेकर बुनना है, और वन चेन, डालना है, फोर डबल क्रोश्या, वन, टू, थ्री, और एक ये फोर, देखें, यहाँ पर मैं सिली पिस्टिच लेते वे जॉइन कर दोंगे, यहाँ पर, इस तरह से जॉइन मैंने कर दिया है, वन चेन लेते वे धागे को मैं कट कर देती हूँ, इस तरह से मैंने ये अब सारे फ्लॉवर लगा दिये है, सिंगल क्रोश्या लेते हुए, और फोर डबल क्रोश्या डालते हुए, मैंने ये फ्लॉवर को लगाया है, इस तरह से बन कर ये आ गया है, अब देखें, अब देखें, मैं इसका बोर्डर बना देती हूँ, बोर्डर बनाना है, तो देखें, मैं बोर्डर बनाती हूँ, बोर्डर में वाइट कलर से बनाऊंगे, वाइट कलर से बनाना है इसका बोर्डर, बन, टू, थ्री, थ्री की चेन और डबल क्रोशिया टू डबल क्रोशिया चेन को भी मैंने डबल क्रोशिया में काउंट किया है त्री डबल क्रोशिया और एक ये फोर डबल क्रोशिया देखिए मैंने यह 4 double crochet डाले है 1, 2, 2 की chain और 4 double crochet किस तरह से 4 double crochet 2 की chain को डालना है 3 और एक यह 4 4 double crochet डाल दिये हैं 1, 2, 2 की chain अब देखिए यहाँ पर मैं slip stitch लेते हुए join कर दूँगे इस तरह से मैंने यह join कर दिया है और slip stitch लेते हुए आगे को बढ़ाना इस तरह से देखिए आगे को मैंने बढ़ा दिया है देखिए इस तरह से यह row बन कर आ गई है देखिए 4, 4 double crochet और 2 की chain अब देखिए मैं इसकी second row बनाती हूँ 1, 2, 3, 3 की chain और double crochet 3 और एक यह 4, 4 double crochet बन, 2, 3, 3 की chain और 4 double crochet 3 की chain 4 double crochet डालना है और row को complete करना है 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 की chain और देखिए यहां पर मैं सिलिप स्टिच लेते हुए जोईन कर दूँगी इस तरह से जोईन कर दिया है और सिलिप स्टिच लेते हुए आगे को बढ़ाना इस तरह से इस तरह से मैंने आगे को बढ़ा दिया है और यह बोर्डर की मैंने second row complete कर दी है इस तरह से यह रो बन कर आई है 4 double crochet, 3 chain, 4 double crochet, 3 chain अब देखिए मैं इसकी तीसरी रो बनाती हूँ देखिए मैंने सिलिप स्टिच लेते हुए आगे को बढ़ा दिया है अब इस तरह से single crochet लेना है और 1, 2, 3, 3 की chain और यहां पर डालूँगी मैं 10 double crochet 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, औरे की, 10 यह 10 double crochet मैंने यह डाल दिये है 10 double crochet डाल दिये है अब 1, 2, 3, 3 की chain और यहां पर मैं next chain में डालना है single crochet इस तरह से 2, 3, 3 की chain अब यहां पर डालना है next chain में 10 double crochet 10 double crochet डालने हैं 4, 5, 6, 7, 8, 9 और यह एक यह 10 यह 10 double crochet मैंने यह डाल दिये हैं इस तरह से अब 1, 2, 3, 3 की chain और यहां पर डालना है next chain में single crochet फिर 1, 2, 3, 3 की chain और next chain में डालना है 10 double crochet इस तरह से मैं रोकों complete करूंगी 10 double crochet 3 chain single crochet 3 chain 10 double crochet पूरी रोकों complete करना है इस तरह से मैंने यह 10 double crochet डाल दिये है अब देखिए 1, 2, 3, 3 की chain अब देखिए यहां पर मैं slip stitch लेते हुए join कर दूंगी यहां पर join करना है इस तरह से मैंने यह join कर दिया है और बंचेल लेते हुए धागे को मैं cut कर देती हूँ देखिए धागे को मैंने cut कर दिया है और इस तरह से यह row बन गई है देखिए मैं border की last row बनाती हूँ और इसमें मैं green color लगाती हूँ green color लगाना है तो देखिए इस तरह से मैं यहां पर green color लगाती हूँ देखिए इस तरह से single crochet लेना है देखिए इस तरह से मैंने यह single crochet ले लिया है देखिए single crochet लेने के बाद one two three three chain अब देखिए यहां पर one chain को skip करना है और second chain में single crochet लेना है इस तरह से देखिए यह मैंने single crochet डाल दी है बन two three three chain और फिर next chain में single crochet डालना है इस तरह से बन two three three chain और next chain में single crochet इस तरह से मैं यह border बना रही हूं बन two three three chain single crochet three chain single crochet इस तरह से मैंने यह single crochet डाल दिये हैं three chain single crochet बन two three four five six और यह तरह से मैंने यह single crochet डाल दिये हैं seven मैंने इसमें यह seven single crochet डाल दिये हैं three chain और देखिए यहां से मैंने skip किया है one chain इधर से और one chain इधर से इधर की side से one two three three chain और यहां पर single crochet बुनना इस तरह से देखिए single crochet मैंने यह डाल दी है इस तरह से फिर one two three three chain और single crochet डालना है one chain को skip करना है next chain में single crochet डालना इस तरह से three chain single crochet कि इस तरह से मैंने ये बंचेंज सिंगल क्रोशिय डालती हुए लीप को कंप्लीट कर दिया है देखें इसी तरह से पूरी रोग को कंप्लीट करना है सिंगल क्रोशिय डालते हुए और ठीव की चेन बंचें अब देखें यहां पर मैं जोईन कर दूंगे यहां पर इस तरह से मैंने जोईन कर दिया है और बंचें लेते हुए धागे को मैं कट कर देती हूं ये रोभी मैंने अब कंप्लीट कर दी है लास्ट रो इस तरह से मैंने ये last row complete कर दी है देखे इसका मैंने ये border बना दिया है border बनाने के साथ ही अब ये थाल पोस complete हो गया है और ये देखने में बहुत सुन्दर लग रहा है अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आए तो आप इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करें थैंक यू झाल जसे सुन्दर आपिगाँ आप साथ है